नमस्कार दोस्तों दोस्तों RBI Assistant 2023, जी हाँ दोस्तों, आरबीआई ने असिस्टेंट पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन जो है फाइनली जारी कर दिया है। पिछले कल इसके लिए मैंने एक शॉर्ट वीडियो डाला था, आज मैं डिटेल वीडियो बनाने जा रहा हूँ। आपके जितने भी डाउट होंगे इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ी देर अपना ध्यान दीजिएगा। ये आरबीआई की नोटिफिकेशन जो है वो निकल चुकी है और जो तेरह तारीख से मतलब थर्टीन सितंबर कल से फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं और इस फॉर्म की अंतिम तारीख दोस्तों अक्टूबर चार है। चार अक्टूबर जो है इसकी एग्ज़ाम फिल करने की लास्ट डेट है और इस एग्ज़ाम को भरने के साथ जो इसकी फ़ीस है उसकी तारीख भी तेरह सितंबर से चार अक्टूबर के बीच में ही रहेगी। दोस्तों सबसे मेन चीज़ देखने वाली है कि शेड्यूल ऑफ ऑनलाइन प्री जो टेस्ट है इस एग्ज़ाम का, ये प्री मेंस के हिसाब से चलेगा। तो प्री जो टेस्ट होगा दोस्तों इन्होंने बता दिया है अक्टूबर इक्कीस से जो है अक्टूबर तेईस, ठीक है, तेईस और इक्कीस अक्टूबर के बीच में ये टेस्ट हो जाएगा। और ये जब प्री का टेस्ट होगा फिर इसका रिजल्ट आने के पश्चात शेड्यूल ऑफ ऑनलाइन मेन जो टेस्ट होगा दोस्तों इन्होंने कह दिया कि दिसंबर दो को हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास एक महीने से थोड़ा सा ही ऊपर का टाइम है, तकरीबन चालीस के दिन हमारे पास है इस एग्ज़ाम की प्रेपरेशन के लिए। तो दोस्तों इस टाइम पीरियड में जो है जो जितने भी दोस्त जो मेरे जो पहले से प्रेपरेशन कर रहे हैं, जिन्होंने इस बार आईबीपीएस का एग्ज़ाम दिया, जिन्होंने एसबीआई की प्रेपरेशन जो चला रखी थी, उन्होंने एसबीआई पीओ का जो एग्जाम अभी निकला है उनके लिए भी प्लस पॉइंट है कि भाई इसके साथ साथ जो है आरबीआई जो है असिस्टेंट की भी तैयारी हो जाएगी, क्योंकि दो, दोस्तों सिलेबस जो है बिल्कुल सेम है। और किसी के मन में क्वेश्चन हो कि सर क्या पता इसका जो है जो पेपर बहुत टफ आता है, तो ऐसा भी नहीं है। RBI Assistant का पेपर बिल्कुल आसान पेपर आता है, नॉर्मल जैसे एग्जाम देते आए उसी तरह का पेपर होता है। बट हाँ ये जरूर है कि कॉम्पिटिशन जो है वो थोड़ा अच्छा है, क्योंकि अच्छा इसलिए भी है क्योंकि हर एक पर्सन जो है आरबीआई में जाना चाहेगा। इवन जो Bank पीओ की जॉब भी कर रहा है वो भी आरबीआई में इच्छा रखता है जाने के लिए, इसलिए कंपटीशन अच्छा होगा। इसलिए एग्जाम की प्रेपरेशन अच्छी करनी है, मॉक टेस्ट प्रॉपर देने हैं और मैक्सिमम नंबर मैक्सिमम मेरिट नंबर आए, ये हमारी अप्रोच रहनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, दोस्तों इसके लिए जो है जो Veterans Academy mohali तो आपके लिए एक स्पेशल जो है ऑनलाइन जो है रिकॉर्डेड बैच भी लेके आया है। उस बैच में आप जो है इस टाइम पीरियड में अपने हिसाब से प्रेपरेशन कर सकते हैं, अपने हिसाब से जो है क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं। तो आपको ये कंप्लीट जो है बैंकिंग का जो है आरबीआई के लिए असिस्टेंट के लिए जो है बैच मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं आगे। ये थी इंपॉर्टेंट डेट्स। इसकी अगर हम बात करें तो कितनी वैकेंसीज है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पाएंगे चार सौ पचास जो है, साढ़े चार सौ टोटल RBI Assistant की इस बार वैकेंसीज निकली है। और अलग अलग रीजन है उनके हिसाब से। अगर ऑफिस की बात करें तो देखिए अहमदाबाद, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, Chandigarh, इस तरह से अलग अलग ऑफिस के हिसाब से इन्होंने वैकेंसीज डिवाइड की हैं, कैटेगरी के हिसाब से भी डिवाइड की हैं। तो दोस्तों अगर बात करूं Chandigarh की, तो Chandigarh में दोस्तों अगर बात करें तो पोस्ट कितनी है, टोटल 21 पोस्टें हैं। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों जयपुर की बात करें तो 5 पोस्ट है। अगर हम जम्मू की बात करें तो 18 पोस्ट है दोस्तों, 55 पोस्ट कानपुर लखनऊ के लिए हैं। हम यहाँ देख रहे हैं पूरी लिस्ट में कि अपना जो मुंबई है वहाँ पे सबसे ज़्यादा 101 पोस्ट देखने को मिल रही है। अब आपके माइंड में ये भी चल रहा होगा कि भाई जहाँ से ज़्यादा पोस्ट है क्यों ना वहीं से अप्लाई कर दें। तो दोस्तों आपको माइंड में और आपको पता होना चाहिए, आपको ये दिमाग में लेके चलना है कि अगर आप जिस राज्य से, जिस ऑफिस से जो है अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों, क्या हमें उस रीजन की लोकल लैंग्वेज आती है। जैसे महाराष्ट्र की अगर बात करें, मुंबई में महाराष्ट्र, तो वहाँ पे क्या है, अगर मुंबई रीजन से आपने भरना है रिक्रूटमेंट ऑफिस, वहाँ से अगर अप्लाई करना चाहते हैं मुंबई से, तो दोस्तों वहाँ पे मराठी और कोंकणी आनी चाहिए आपको। अगर ये आती है तो आप एलिजिबल है, अदरवाइज जो है आप सारा एग्जाम दे देंगे, आप मेरिट भी बना लेंगे, बट वहाँ पे जब तीसरा पेपर लैंग्वेज का होगा वहाँ पे फंस जाएंगे। जैसे प्री मेंस, जैसे प्रीलिम्स होगा, मेंस होगा, उसके बाद जो है लैंग्वेज का टेस्ट भी होगा। ठीक है जी, ये हो गया। जैसे अगर हम Chandigarh रीजन की बात करें, Chandigarh में punjabi और hindi, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है लोकल लैंग्वेज का पता होना चाहिए। दिल्ली अगर बात करें, न्यू दिल्ली में तो hindi है वहाँ पे। नागपुर की बात करें तो भाई दोस्तों वहाँ मराठी hindi आती है। पटना की बात करें तो hindi और मैथिली आपको आनी चाहिए। तो दोस्तों ये जो लोकल लैंग्वेज आपको इसका नॉलेज होना चाहिए, तब आपकी एलिजिबिलिटी वहाँ पे बनती है। दोस्तों एज की बात करते हैं, कौन सा एज क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है। तो 1 सितंबर 2023 तक आप दोस्तों बीस हज़ार से आप सॉरी 20 साल से आपकी आयु कम नहीं होनी चाहिए और 28 साल से आपकी आयु ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये है अपना एज क्राइटेरिया। और वही अपर एज लिमिट की अगर बात करते हैं रिलैक्सेशन के लिए, तो वही है जो हर एक सेंट्रल गवर्नमेंट में आता है। एस सी एस टी के लिए <coughs> 5 साल, ओबीसी के लिए 3 साल, और जो person with benchmark disability है उनके लिए 10 साल। वही जो नॉर्म्स हैं वही यहाँ पे अप्लाई होते हैं रिलैक्सेशन के। ठीक है जी, चलिए क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में क्या मुख्य हमें चीज़ें ध्यान में रखनी है। तो दोस्तों हर एक बैंक के पेपर में ग्रेजुएशन मांगी जाती है, तो इसमें भी ग्रेजुएशन मांगी जा रही है। बट यहाँ पे जो ग्रेजुएशन है, यहाँ पे यहाँ बताया गया है कि इसमें आपके कम से कम 50% अंक आपकी ग्रेजुएशन में होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगर आप जनरल कैटेगरी से संबंधित हैं तो कम से कम 50% नंबर आपके आने चाहिए। और अगर आप एस सी एस टी या फिर फिजिकली डिसेबल हैं तो किसी भी तरह के जो परसेंटेज मार्क्स की नीड नहीं है। आप अगर ग्रेजुएशन पास भी है तब भी आप यहाँ पे इस एग्जाम को अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा क्या है, इन्होंने ये कहा कि कैंडिडेट जब अप्लाई कर, जो किसी भी रीजन ऑफिस से अप्लाई करते हैं तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको know to read, write, speak and understand the language. उस ऑफिस, मतलब जो ऑफिस बताए गए हैं इतने जो अलग अलग एरिया है, जैसे Chandigarh है, पटना है, महाराष्ट्र है, तो वहाँ की आपको जो लैंग्वेज है, रीजनल लैंग्वेज है, लोकल लैंग्वेज, वहाँ पे read, write, speak and understanding आपको उस लैंग्वेज की होनी चाहिए, तभी आप जो है एलिजिबल माने जाएंगे। ठीक है जी। चलिए फीस की बात करें कि क्या फीस होगी एग्जाम को फिल करने के लिए। दोस्तों इस एग्जाम को फिल करने के लिए SC, ST, physical disable है, एक्स सर्विस मैन है, उनकी जो पचास रुपये की फीस है प्लस अठारह परसेंट जो है जीएसटी ऊपर से लगेगा। General OBC economical weaker section वाले के वालों के लिए क्या है दोस्तों, चार सौ पचास रुपये की फीस होगी प्लस अठारह परसेंट जीएसटी लगेगा, तो ये आपकी फीस है। ठीक है जी। दोस्तों यहाँ पे मैं एक और चीज़ आपको बता दूं कि थोड़ा सा आपको ये चीज़ मोटिवेट भी करेगी, क्योंकि आरबीआई की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो पे स्केल है काफ़ी अच्छा होता है। इसलिए मैंने कहा था कि अगर कोई बैंक पीओ वाला भी है इस वो भी यहाँ पे जाना चाहेगा। एक तो भाई आरबीआई अपने में अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांड है, और साथ में क्या है कि जो जो आपका यहाँ पे जो बेनिफिट है, जो प्रोफाइल के साथ साथ यहाँ पे पे स्केल भी बहुत अच्छा है। तो यहाँ अगर ग्रॉस अगर बात करूँ अप्रॉक्सीमेट कितने आपको मिलने वाले हैं पैसे भाई, स्टार्टिंग में सैंतालीस हज़ार आठ सौ उनचास रुपये आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी यहाँ रहेगी। That's why ये एक एक अच्छा एग्जाम है आपके लिए। ठीक है जी। बाकी जितने भी आपको जो बेनिफिट मिलते ही हैं, वो से हाउस रेंट मिलता है या अदर जितने भी बेनिफिट मिलते हैं वो सारे यहाँ पे मिलेंगे मिलेंगे। स्कीम ऑफ सिलेक्शन क्या है दोस्तों, ठीक है, एग्जाम में क्या होगा, प्री है मेंस। अगर मैं प्री की बात करता हूँ, प्री होगा, मेंस होगा, उसके बाद क्या होगा, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। ठीक है, तो सबसे पहले प्री की बात कर लेते हैं। प्री में वही है आपका english है, मैथ्स है और रीजनिंग है। हर एक बैंक के पेपर में यही सिलेबस आता है। आप आईबीपीएस देख लीजिए, एसबीआई देख लेते हैं, तो वहाँ पे आप देख पाते हैं यही तो चलता है। तो सेम वही जो मैंने कहा था कि कोई अलग चेंजेस नहीं है, कोई टफ पेपर नहीं होगा, बशर्ते आपका जो एक्यूरेसी है वो मैक्सिमम होनी चाहिए। आपको ध्यान से एग्जाम देना है क्योंकि कंपटीशन अच्छा होगा। ठीक है, तो वही है, तीस क्वेश्चन आएंगे english के, मैथ्स के पैंतीस हैं और पैंतीस ही क्वेश्चन रीजनिंग के होंगे, और इसमें हर एक क्वेश्चन एक नंबर का है। बट वही बात है, बीस बीस मिनट का फिक्स टाइम होता है, सिक्सटी मिनट का पेपर है, हंड्रेड क्वेश्चन कवर करने। ये अगर इस पेपर को क्लियर करते हैं तो मेंस में जाएंगे, और मेंस में जाने पर आप देखते हैं कि वही रीजनिंग, english लैंग्वेज आ गया, न्यूमेरिकल एबिलिटी मैथ आ गया, जनरल अवेयरनेस जीके आ गया और टेस्ट ऑफ कंप्यूटर नॉलेज आ गया। ठीक है, चालीस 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 ईच होंगे, दो सौ नंबर का पेपर होगा। ठीक है, दो सौ क्वेश्चन होंगे, एक सौ पैंतीस मिनट का समय है और हर एक सेक्शन तीस तीस तीस। ठीक है, और पच्चीस मिनट मिलेंगे आपको जीके के लिए और बीस मिनट मिलेंगे आपको <clears throat> कंप्यूटर नॉलेज के लिए, कि यहाँ पे सेक्शनल कटऑफ भी होगी और हर एक सेक्शन को डिवाइड किया गया टाइम है, तो उसी टाइम के अंदर आपको ये सेक्शन कंप्लीट करना है, अदरवाइज सेक्शन क्लोज होके अगला सेक्शन स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो टाइम का विशेष ध्यान रखना है, इसीलिए जब आप तैयारी करते हैं दोस्तों तो टाइमर लगा के करें कि मैं किस सब्जेक्ट में, मतलब आप मॉक टेस्ट जो है अच्छे तरीके से दिया करें ताकि आपकी स्पीड इंप्रूव रहे। ठीक है जी, सिलेबस क्लियर हो गया, सेम सिलेबस वही है जो हर एक बैंक में देखने को मिलता है। ठीक है, प्री मेंस, अब <coughs> सॉरी प्री मेन के बाद दोस्तों लैंग्वेज टेस्ट होगा, जो मैंने आपसे शेयर किया कि वो लैंग्वेज टेस्ट आपको देना है, और इसके बाद आपकी जो है जो डॉक्यूमेंटेशन होगी और फाइनली आपको जॉब मिल जाएगी। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन थी RBI Assistant 2023 के लिए मुख्यतः।
होप करता हूं कि हर एक डाउट आपके क्लियर हो चुके होंगे। अगर किसी भी तरह का कोई डाउट रहता है दोस्तों तो आप हमारे साथ संपर्क कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, comment बॉक्स पे भी अपना मैसेज छोड़ सकते हैं, अदरवाइज डायरेक्ट हमें WhatsApp या कॉल भी कर सकते हैं। 9041041024 हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है और मैंने बता ही दिया, किसी भी तरह की आपको हेल्प चाहिए स्टडी के लिए तो आप हमसे तब भी संपर्क कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।